नमस्कार दोस्तों, मैं स्मृति श्रीवास्तव वन इंडिया में आपका स्वागत करती हूँ। इंडियन प्रीमियर लीग के चौदहवें संस्करण को स्थगित कर दिया गया है। इसी बीच खबर है कि चेन्नई सुपर किंग्स के बल्लेबाजी कोच Michael Hussey कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। इससे पहले गेंदबाजी कोच एल बालाजी ने सोमवार को कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। समाचार एजेंसी एएनआई से बात करते हुए CSK के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि उनका सैंपल फिर से टेस्ट के लिए भेजा गया है। अधिकारी ने कहा कि उनका सैंपल पॉजिटिव आया है और इसे फिर से टेस्ट के लिए भेजा गया है और हम उस रिपोर्ट के आने के बाद ही कुछ पुष्टि कर सकते हैं। अन्य खिलाड़ियों के बारे में पूछने पर अधिकारी ने कहा कि संक्रमित पाए गए बालाजी आइसोलेशन में है, बाकियों ने बाहर जाना शुरू कर दिया है। विदेशी खिलाड़ी रवानगी के रूट को लेकर BCCI से कंफर्मेशन की प्रतीक्षा कर रहे हैं, जबकि भारतीय खिलाड़ी घर जा रहे हैं। बता दें, कोलकाता नाइट राइडर के दो खिलाड़ियों और चेन्नई सुपर किंग्स के सहयोगी स्टाफ की कोरोना पॉजिटिव आने के एक दिन बाद सनराइजर्स हैदराबाद के विकेटकीपर रिद्धिमान साहा और दिल्ली कैपिटल्स के स्पिनर अमित मिश्रा के संक्रमित पाए गए थे। इसके बाद इंडियन प्रीमियर लीग के गवर्निंग काउंसिल और भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड BCCI ने मंगलवार को एक आपातकालीन बैठक में सर्वसम्मति से IPL दो हज़ार इक्कीस सीजन को तत्काल प्रभाव से स्थगित करने का फैसला किया। BCCI ने यह भी कहा कि वो IPL दो हज़ार इक्कीस में सभी प्रतिभागियों के सुरक्षित घर वापसी के लिए सब कुछ करेंगे। IPL में इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड सहित कई अन्य देशों के खिलाड़ी हिस्सा ले रहे थे। आपको बता दें, कोलकाता नाइट राइडर के गेंदबाज संदीप वॉरियर और वरुण चक्रवर्ती और चेन्नई सुपर किंग्स के गेंदबाजी कोच एल बालाजी के कोरोना के लिए टेस्ट पॉजिटिव आने के बाद केकेआर और रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के बीच सोमवार को अहमदाबाद में खेले जाने वाला मुकाबला स्थगित कर दिया गया था और फिर मंगलवार को CSK और राजस्थान के बीच का मैच भी स्थगित कर दिया गया, जो बुधवार को दिल्ली में खेला जाना था। इसके बाद जब साहा और मिश्रा के भी मामले सामने आए तो IPL के मौजूदा सत्र को तुरंत प्रभाव से अनिश्चित काल के लिए स्थगित करने का सर्वसम्मति से फैसला किया गया। फिलहाल के लिए खबरों में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए वन इंडिया।